हेलो इवरिवन, DRX Health & Beauty फैमली में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम लोग एक ऐसे क्रीम के बारे में बात करेंगे जो आपके चेरे के दाग धब्बे, जाईयां सबको खत्म करके आपके चेरे को गोरा एवं सुन्दर बनाने में आपकी साहता करता है दोस्तो इस क्रीम का नाम है Skin Sign दोस्तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Skin Sign Cream का प्राइस क्या है, इसको कौन सी कंपनी बनाती है तथा इसका उप्योग से आपको क्या-क्या लाव होगा इसका कम पोजीशन क्या है, Skin Sign Cream का इस्तेमाल कैसे करें इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें तता हमारे वीडियो को लाइक, सेयर तता चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके दोस्तों इस्किन साइन क्रीम को केडिला फार्मसुटकल लिमिटेट के द्वारा मार्केट में बेचा जाता है दोस्तों यह क्रीम 15 ग्राम के ट्यूब में आती है दोस्तों यह क्रीम आपको किसी भी मेटकल इस्टोर पर 145 रुपे में मिल जाती है दोस्तो स्किन साइन क्रीम के कंपोजीशन की बात करें तो यह तीन दवाओं के कंपोजीशन से मिला कर पना है जिसमें पहला मेडिसीन हाइड्रोक्विनोन 2%, ट्रेटीनाइन 0.025% और मोमेटासोन 0.1% की पोटेंसी में इस्तेमाल किया गया है हाइड्रोक्विनोन तोचा को गोरा बनाने वाली दवा है यह तोचा में मेलेनीन की मातरा को कम करता है क्योंकि मेलेनीन की ज़्यादा मातरा आपकी तोचा को काला बनाती है मोमेटासोन एक इस्टोराइड है जो उन केमिकल मेसेंजर को बनने से रोकता है जो तवचा को लाल, सूजे हुए और खुजलिदार बनाते हैं 39 विटामिन A का एक रूप है जो तवचा को पोसर देकर तेजी से गलो करने में मदद करता है इसकी Connect का इस्तेमाल मेलाजमा के ईलाज के लिए किया जाता है या तवचा को गलो करने में मदद करता है तता दाग धब्बे को खतम करके या लालिमा सूजन और खुजली से राहत परदान करता है इसकीन साइन क्रीम का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के सुजाय अनुशार करना चाहिए इस क्रीम का इस्तेमाल करने से पहले प्रवाविच छत्र को साफ करके सुखा लें और फिर इस क्रीम का इस्तेमाल करें दोस्तो यह क्रीम के वल बाहरी उपयोग के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसका इस्तेमाल कभी भी इंटरनल के लिए ना करें दोस्तो स्किन साइन क्रीम का उपयोग हमेशा रात के समय करें इसकीन साइन क्रीम के इस्तेमाल से आपको क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं आईए इसके बारे में जानते हैं तो दोस्तों इसके इस्तेमाल से आपको इस्तेमाल किये जाने वाले जगा पर जलन हो सकती है खुजली हो सकती है और लाली यानि रेशेज की समस्या हो सकती है यद इस तरह की कोई भी समस्या आपको होती है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से इसके बारे में सलाह लें दोस्तों आसा करते हैं कि हमारे द्वारत दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी धन्यवाद